आज के लेक्चर में मैं आपको जीलों के प्रकार टाइपस ओफ लेक्स तथा राजस्तान में जीलों के महतों की जानकारी दूंगे जीले जल से भरा विस्तरत भूबाग होती हैं जो चारों ओर से इस्थल से घिरी होती हैं जीलों का जल इस्थिर होता है जिसकी सतह पर पवन के प्रभाव से तरंगे उत्पन होती हैं नदिया जरने वर्षा जल बर्फ के पिखलने आदी से जीलों को जल की आपूर्दी होती हैं जीले किस प्रकार बनती हैं या ये कितने प्रकार की होती हैं यह है बोतिक पूगुल फिजिकल जोगरफी का अध्यन शेत्र है बेसिक जानकारी के लिए यहां इतना समझना आवश्यक है कि जीलों का निर्मान विभिन्न प्राकतिक प्रक्रमों नेचरल प्रोसेसेज दुआरा होता है जैसे विवर्थनी की गथीविदियों टेक्टोनिक एक्टिविटीज से निर्मित जीलें जोहला मुखी क्रिया वॉल्कैनिक एक्टिविटीज से निर्मित क्रेटर व काल्डेरा लेक्स हिमानी क्रिया डिलेशियल एक्टिविटीज दुआरा निर्मित टॉर्न या सर्क ल कास्ट प्रदेशों की कास्ट लेक्स, तटवर्ती शेत्रों, कोस्टल रीजन्स की लगून लेक्स, मरुस्तली शेत्रों की प्लाया लेक्स नदी क्रिया फ्लूवियल एक्टिविटीज से निर्मित गोखुर जीले ओक्सबो लेक्स आदी विभिन प्रक्रमों से निर्मित जीले है इसके अतिरिक्त मानाव द्वारा कृतिम रूप से भी जीलों का निर्मान किया जाता है जैसे किसी बड़े शेत्र में भूमी को खोद कर उसमें पानी को एकत्रित किया जाना या नदियों पर बांध का निर्मान करके जल को रोकना जीले इस्थाई पर्मनेंट या एस्थाई टेंपरिरी मीठे पानी की फ्रेश वाटर या नमकीन पानी की सॉल्ट वाटर लेक्स हो सकती हैं ऐसी जीले जिनका आउटलेट नदियों द्वारा होता है या जिने लगातार वर्षा जल की प्राप्ती होती रहती है वे सामानेत है मीठे पानी की जीले फ्रेश वाटर लेक्स होती हैं ऐसी जीले जिनका कोई नेचरल आउटलेट प्राकतिक निकासी नहीं होती है और जो उष्ण शुष्क जलवायु शेतरों होट एंड एरिड क्लाइमिटिक रीजिन्स में इस्थित होती है जहां वाशपी करण इवैपरेशन की मात्रा वर्षा की मात्रा से अधिक होती है सामानेत है नमकीन पानी की जीले सौल्ट वाटर लेक्स होती हैं इन शेतरों में वाशपी करण इवैपरेशन अधिक होने से धीरे धीरे भूमी की गहराई से लवणिय वशारिय पदार्द सेलाइन एंड एलकेलाइन मेटर्स म्रदा की उपरी परत पर पहुचते रहते हैं म्रदा में उपस्तित ये लवणिय वशारिय पदार्द वर्षा जल वनदियों द्वारा प्रवाहित होकर जीलों में एकत्रित होते रहते हैं जिससे इन जीलों में कालांतर में लवणिय वशारिय पदार्दों की अधिकता हो जाने से इनका जल लवणिय या खारा सेलाइन हो जाता है इसी दिये ऐसी जीलों को नमकीन पानी की जीले सोल्ट वाटर लेक्स कहते हैं किसी भी शेत्र की अपुहा प्रणाली ट्रिनेज सिस्टम का निर्मान वहां प्रवाहित होने वाली नदियों के साथ ही साथ वहां इस्थित जीलों ध्वारा भी होता है और यह उस शेत्र की भू आकरतिक बनावट फिजियोग्रैफी व ढाल स्लोप से प्रवावित होता है अपुहा प्रणाली की दिश्टी से राजस्तान की जीलों का महत्व और भी अधिक है क्योंकि यहां की महत्वपून जीले आंतरिक अपुहा प्रणाली इनलेंड ड्रिनेज सिस्टम बनाती है जिसके बारे में मैं आपको पिछले लेक्चर में बता चुकी हूँ राजस्तान की प्राकतिक वा मानव निर्मित दोनों प्रकार की जीले महत्वपून है जीलों से राजस्तान में सिचाई वा पेजल आपूर्दी इरिगेशन एंड ड्रिंकिंग वाटर सप्लाय होता है और नमक उत्पादन वा मत से पालन फिशिंग भी होती है साथ ही राजस्तान की जीले अपने प्राकतिक सौंदर्य, जैव विविद्दा, धार्मिक महत्व, वा परियतन आकर्शन, नेचरल ब्यूटी, बायो डाइवर्सिटी, रिलिजियस इंपोर्टेंस, एंड टूरिस्टिक अट्रेक्शन के लिए भी विश्व प्रसिद हैं इस प्रकार राजस्तान की जीले न कीवल प्राकतिक परियावरण नेचरल एनवायमेंट की दृष्टी से महत्व पूर्ण हैं, अपितु इनका सांस्कृतिक वा आर्थिक महत्व भी बहुत अधिक हैं राजस्तान की जीलों को हम मीठे पानी की जीले, फ्रेश वाटर लेक्स तथा, नमकीन पानी की जीले, सॉल्ट वाटर लेक्स में वर्गी कृत, क्लासिफाई करके अध्यन करेंगी राजस्तान की बहुतिक वा सांस्कृतिक पर्यावरण में इन दोनों ही प्रकार की जीलों का बहुत अधिक महत्व है राजस्तान की महत्व पूर्ण मीठे पानी की जीलों वा नमकीन पानी की जीलों का विस्तार से अध्यनम आगे आने वाले लेक्चर्स में करेंगी झाल झाल